दोस्तों, narendra modi ji यूएस विजिट करने वाले हैं, पर उसके ठीक पहले क्या यूएस ने एक लक्ष्मण रेखा पार कर लिया है? दरअसल दोस्तों, यूएस के कोर्ट ने भारत सरकार को समन किया है। जी हां दोस्तों, एक आतंकवादी pannun के कहने पे, उसकी मांग पे भारत सरकार को समन किया जा रहा है। दोस्तों सिर्फ इतना ही नहीं, यूएस कोर्ट की हिमाकत यहां तक है कि भारत के जितने भी इंटेलिजेंस अपैरेटस के टॉप हेड्स हैं, फिर वो nsa ajit doval जी हो गए, वैसे ही फॉर्मर r&aw चीफ हो गए, उन सबको भी समन किया जा रहा है दोस्तों। और ये सब हो रहा है क्योंकि pannun ने एक सिविल लॉसूट फाइल कर दिया है और उसके बाद उसने कहा है कि देखिए मुझे तो भारत से मुआवजा चाहिए। अब दोस्तों ये आतंकवादी वैसे तो डोनेशन मांगा करता था, लेकिन अब भारत से ही मुआवजा पे आ चुका है कि हम मेरे जान को तुमने वहां पे अटैक करवाया था, इसलिए मुझे मुआवजा चाहिए। अब दोस्तों इन सारे बेहुदे एलिगेशंस पर भारत सरकार ने जवाब भी दिया है। आप देख सकते हैं दोस्तों, न्यूज में इस वक्त छाया हुआ है, यूएस कोर्ट ने NSA Ajit Doval, former raw chief, इन सभी को समन किया है क्योंकि गुरपतवंत सिंह pannun ने एक केस फाइल कर दिया है। जो भी हो दोस्तों, pannun के इस पूरे केस पे अगर आप देखें तो भारत सरकार ने एक जवाब भी दिया है। पर दोस्तों जरूरी है हमें जानना कि आखिरकार pannun इतना इंपॉर्टेंट क्यों है यूएस के लिए कि जिस वजह से यूएस इस हद तक जा रहा है। तो आइए जरा दोस्तों इसको डिटेल में जानते हैं और देखते हैं। तो आखिरकार क्या यूएस कोर्ट्स को सच में लगता है कि भारत उनके ज्यूरिसडिक्शन में आता है, कि भारत सरकार को आप समन कर देंगे, भारत के इंटेलिजेंस चीफ्स को आप समन कर देंगे? इतने नादान तो यूएस के कोर्ट्स नहीं है। तो फिर क्या माजरा है? माजरा कुछ और है दोस्तों, क्या है आइए जरा देखते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े, आप लोगों के लिए जरूरी अनाउंसमेंट है दोस्तों। Unacademy सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप हम लेकर के आए हैं, जिसमें आपको 90% तक स्कॉलरशिप मिल सकती है। दोस्तों आप नीचे देखें तो एक लिंक दिख रहा होगा, उसको ध्यान से आप वहां पर जाएं, क्लिक करें और रजिस्टर कर लें, क्योंकि 22 तारीख को सुबह 11 बजे और शाम को 5 बजे आपके लिए ये स्कॉलरशिप टेस्ट होने जा रहा है। इसमें पार्टिसिपेट करें, फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन आपको अगर अच्छा परफॉर्म करेंगे तो एस्पिरेंट्स को एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स मिल सकता है। इसके सिवा आपके लिए 90% तक स्कॉलरशिप है। दोस्तों एनरोलमेंट के लिए कोड की डिमांड होगी तो यूज द कोड KC10, लेकिन इसको मिस ना करें, जल्दी से जाएं, जाके एनरोल अवश्य कर लें। तो दोस्तों ऐसा मैंने आपको बताया था, पीएम मोदी 3 दिन के दौरे पर जा रहे हैं यूएस में, सितंबर 21 से 23 उनका विजिट होने वाला है और वहां पर जाके वो काफी ज्यादा फेदर्स रफल कर रहे हैं, यानी कि काफी ज्यादा आप देखें तो मधुमक्खी के छत्ते में पत्थर भी मार रहे हैं, क्योंकि वहां पे जाके एक तो वो इंडियन कम्युनिटी से मिलने वाले हैं। चुनाव आने वाला है दोस्तों यूएस में, बस दो महीने में चुनाव है और ठीक इस टाइम पे वो donald trump से भी मिलेंगे। वैसे ही मैंने आपको बताया था सीईओ जितने भी हैं टेक इंडस्ट्री के उनसे भी मिलेंगे। और ये मैंने पूरी कहानी आपको सुनाई थी कि कैसे इससे जो करंट यूएस एस्टेब्लिशमेंट है वो इस बात को पसंद नहीं कर रहा है और कहीं ना कहीं पीएम मोदी इस करंट यूएस एस्टेब्लिशमेंट जिसको डीप स्टेट के नाम से जाना जाता है वो इस बात से संतुष्ट नहीं है। पीएम मोदी आएंगे, donald trump को सपोर्ट करेंगे। donald trump इसी डीप स्टेट के खात्मे की बात करता है, उन्हीं का दिया हुआ काइंड ऑफ एक शब्द भी यह है, पॉपुलराइज किया है उन्होंने ये donald trump ने डीप स्टेट टर्म को। तो अब दोस्तों कहीं ना कहीं वो पसंद नहीं कर रहे, इसलिए उन्होंने अपने इन सब गुर्गों को एक्टिव कर दिया है। अब हुआ यूं है दोस्तों, khalistan टेररिस्ट गुरपतवंत सिंह pannun, जिन्होंने उसने कहा है कि उसके खिलाफ एक असैसिनेशन प्लॉट भारत सरकार ने रचा था और इसलिए उसने एक सिविल लॉसूट फाइल किया भारत के खिलाफ, कहा कि मेरे जान को आपने इस प्रकार से कहीं ना कहीं असैसिनेट करने का मुझे प्रयास किया तो इसके लिए मुझे इतना पैसा देना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे यूएस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है जो कि सदर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ न्यूयॉर्क का है, उसने उस कोर्ट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को समन किया है। जी हाँ दोस्तों, भारत सरकार को समन किया है। आप डायरेक्टली ये लेटर पढ़ सकते हैं, आप देख सकते हैं एक तरफ है कहां से इशू हो रहा है तो US district court for the southern district of New York, एक तरफ है दोस्तों गुरपतवंत सिंह pannun, दूसरी तरफ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, साथ साथ अजीत डोभाल जी, समंत गोयल जी, विक्रम यादव जी, निखिल गुप्ता एंड अन्य लोग। दोस्तों यहाँ पे साफ साफ लिखा गया कि आपके खिलाफ एक लॉसूट फाइल किया गया है, इक्कीस दिन में आपको ये समन का जवाब देना होगा और इतना ही नहीं, आपको प्लेंट प्लेंटिफ को यानी कि गुरपतवंत सिंह pannun को जवाब देना होगा कि आपके से जो भी सवाल पूछा जा रहा है और आपको उसका जवाब देना पड़ेगा। और इतना ही नहीं दोस्तों, प्लेंटिफ या प्लेंटिफ के अटॉर्नी को जिसका नेम और एड्रेस ये है आपको रिस्पॉन्ड करना होगा। यदि आप रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो जो जजमेंट आएगा वो बाय डिफॉल्ट आपके खिलाफ आएगा और कहीं ना कहीं आपको जवाब इसलिए दे दे तो बेहतर है। अब दोस्तों इस प्रकार का आप देखें तो भारत सरकार को कहां पे, अगर आप एड्रेस देखें तो कहां पे इसको डाला गया है तो government of India, consulate general of India, New York, New York आप देख सकते हैं एड्रेस है। तो भारत सरकार को भारत के कॉन्सुलेट जनरल यानी एम्बेसी का ही जो ऑफिस है न्यूयॉर्क वाला, वहां पे ये चिट्ठी भेजी गई है कि आपके खिलाफ ये जवाब आपको देना पड़ेगा।
नहीं तो मुआवजा भरिए। दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो जैसा मैंने बताया सिर्फ भारत सरकार को ही नहीं, अजीत डोभाल जी, सामंत गोयल जी, r&aw, वैसे ही अगर आप देखें तो उसके फॉर्मर चीफ हैं, बाकी विक्रम यादव जी, निखिल गुप्ता जी को भी भेजा गया है, जो कि नाम क्लियरली दिख रहा है। तो अब दोस्तों इस वाहियात से लॉसूट के खिलाफ भारत ने जवाब भी दिया। भारत ने कहा, जो फॉरेन सेक्रेटरी विक्रम मिस्री जी हैं, उन्होंने कहा कि देखिए ये ना जो हर बार भारत कहता है, ऐसी आरोप है जिसका कोई ना सिर है ना पैर है, अनसब्सटैंशिएटेड है और जिसकी कोई आवश्यकता भी नहीं थी, अनवारंटेड है, दोनों ही चीजों को कहते हुए कहा। उसके आगे विक्रम मिस्री जी ने कहा कि देखिए जो आउटफिट है ना जिसको pannun रिप्रेजेंट करता है, सिख्स फॉर जस्टिस, ये एक अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के अंदर इंक्लूड होता है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो आखिरकार ऐसा क्या है pannun में जिसके लिए यूएस इस हद तक जा रहा है। देखिए दोस्तों ऑलरेडी न्यूज में कवर किया गया है, हिंदुस्तान टाइम्स ने इसे ब्रेक किया था कि एक बार अजीत डोभाल जी ने, सेम अजीत डोभाल जी जो कि आज इंक्लूडेड हैं इस लिस्ट में जिनको ये नोटिस सर्व किया जा रहा है, उन्होंने यूएस के एनएसए जेक सुलिवन को साफ-साफ कहा था, सीआईए चीफ को साफ-साफ कहा था कि देखिए, अजीत डोभाल जी ने कहा कि देखिए ये जो pannun है ना उसके खिलाफ हम कोई एक्शन नहीं लेते हैं क्योंकि हम जानते हैं इसके तार सीआईए से जुड़े हैं। आप क्या करना चाह रहे हैं pannun के माध्यम से, किस चीज को हवा देना चाह रहे हैं वो हम समझ रहे हैं। कश्मीर का आग बुझ गया है तो भारत को इन्वॉल्व रखने के लिए आप khalistan का आग जलाना चाह रहे हैं। दोस्तों ये भारत ये बात अच्छे से समझता है और कहीं ना कहीं अब भारत जब ईंट का जवाब पत्थर से दे रहा है यूएस को, कैसे मैं कह रहा हूं क्योंकि आपको मालूम है, मैंने ऑलरेडी आपको बताया, इसका सिग्निफिकेंस दिया है। जब पीएम मोदी यूएस आने वाले हैं और ये 5 पॉइंट पे मीटिंग होने वाली है donald trump से, टेक सीईओ से, इंडियन डायस्पोरा को वो मोबिलाइज करने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं उससे ये जो सीआईए और जो उसके ऊपर बैठने वाले डीप स्टेट के लोग हैं वो इस बात से परेशान हैं, जिसको यूएस एस्टैब्लिशमेंट कह सकते हैं आप, वो सभी के सभी इस बात से परेशान हैं। आप देख सकते हैं ये जो सीआईए है इन्होंने किस प्रकार से बाइडन को हेल्प किया था फेक न्यूज फैलाने में 2020 के यूएस चुनाव में, ताकि donald trump हार जाएं। तो इस प्रकार से आप देखें तो सेम सीआईए जो कि pannun को प्रोटेक्ट करता है वो बाइडन को सपोर्ट करता है और बाइडन को पावर में लाने के लिए उन्होंने काफी कुछ किया है। तो अब जब कहीं ना कहीं donald trump वापस आएंगे तो इस सीआईए के खिलाफ काफी कुछ करेंगे, तो इसीलिए अब पीएम मोदी जा रहे हैं, donald trump को सपोर्ट कर रहे हैं, तो सीआईए यहाँ पे कुछ इस प्रकार से अपने इसी एजेंट को एक्टिवेट करता हुआ दिख रहा है। दोस्तों यहाँ पे बड़ा जरूरी है क्योंकि आप समझें 2 महीने बाकी हैं यूएस के चुनाव में, 2 असैसिनेशन अटेम्प्ट भी हो चुके हैं, donald trump हो सकता है चुनाव जीत भी जाएं, तो उसके बाद उस बात से यूएस का जो एस्टैब्लिशमेंट है बड़ा परेशान है, क्योंकि donald trump देखिए दोस्तों उन्होंने कह दिया है कि जो जस्टिस डिपार्टमेंट है और एफबीआई है इसको ये कंट्रोल करना चाहते हैं। जस्टिस डिपार्टमेंट क्यों? जस्टिस डिपार्टमेंट एग्जैक्टली वही डिपार्टमेंट है जहां पे इस प्रकार के आप देखें तो यूएस गवर्नमेंट के सरकारी प्रोसिक्यूटर वगैरह काम करते हैं और इस प्रकार का केस भारत पे या किसी पे भी लगवाते हैं अपने कोर्ट में। तो आज अगर यूएस के कोर्ट में ये मामला पहुंचा भी है तो इसके पीछे कारण है यूएस के ओवर एक्टिव जो अटॉर्नीज रहे हैं, जो कि इसी डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस से आते हैं, और एग्जैक्टली यही डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है जिसके ऊपर अगर आप देखें तो जो बाइडन प्रशासन रहा है या फिर उसके जो कहीं ना कहीं जो पपेट जो रन करते हैं उसके ऊपर जो लोग बैठे हैं, एग्जैक्टली वही लोग अगर आप देखें तो जस्टिस डिपार्टमेंट में अपने लोगों को बैठाए हैं। ऑलरेडी इसके बारे में काफ़ी रिपोर्ट्स हैं कि किस प्रकार से सोरोस ने काफ़ी ज़्यादा जस्टिस डिपार्टमेंट से एसोसिएटेड लोगों को फंड किया है, सपोर्ट किया है। तो इस प्रकार से donald trump अब इस पर कंट्रोल बनाना चाह रहे हैं, क्योंकि जस्टिस डिपार्टमेंट पे कंट्रोल हो जाएगा तो इस प्रकार से जो हो रहा है pannun को कैसे वेपनाइज किया गया है अभी भारत के खिलाफ अगर आप देखें तो इसी जस्टिस डिपार्टमेंट ने हाइपर एक्टिव होके केसेस रन किए भारत सरकार में के खिलाफ, और इस प्रकार से जो चीजें हुई आज उन सभी का खात्मा हो सकता है यदि donald trump पावर में आ जाएं। तो दोस्तों ये बड़ा इंटरेस्टिंग है जो हो रहा है। उम्मीद करता हूं आप समझ पा रहे हैं कि आखिरकार pannun इस वक्त अगर एक्टिव हुआ है तो उसके पीछे क्या कारण है। उम्मीद करता हूं कोई वीडियो पसंद आई होगी, लाइक जरूर करें, शेयर करना ना भूलें। बाकी बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए करंट अफेयर्स मैं बिल्कुल आसान कर रहा हूं। हफ्ते भर का करंट अफेयर्स बस दो दिन में कवर किया जाता है, ट्यूसडे को, फ्राइडे को, तो आप निश्चिंत होकर जुड़ जाएं। दोस्तों हफ्ते भर में क्या Prelims के हिसाब से, क्या मेंस के हिसाब से करंट अफेयर्स हम यहाँ पर कवर करते हैं। नीचे लिंक मिल रहा है, जल्दी से जाएं जाके एनरोल कर लें। अगर आपके पास Unacademy Subscription है तो आपके लिए तो ये फ्री है। इसके सिवा Unacademy सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप है जिसके अंतर्गत 90% तक हम स्कॉलरशिप दे रहे हैं, एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स हैं, तो जल्दी से जाएं जाके स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए एनरोल कर लें। फ्री है, फ्री पार्टिसिपेशन है। 22 सितंबर सुबह 11 बजे, शाम को 5 बजे, नीचे लिंक मिल रहा है, जल्दी से जाएं जाके क्लिक करें, एनरोल कर लें और use the code KC10 at the time of enrolling. इसके सिवा दोस्तों हमारा जो UPSC CSE का Subscription है इस वक्त उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है। Complete GS, complete CSAT, complete test series, सारे बैचेस का एक्सेस है। इसके सिवा आप देखें तो दोस्तों एक नया बैच भी हमारा स्टार्ट हुआ है, कंप्लीट Prelims का प्रिपरेशन, कंप्लीट मेंस का preparation, CSAT preparation, comprehensive study material, prelims mains test series दोनों मिल रहा है दोस्तों। Mains test series with evaluation मिल रहा है। ये सब आपको मिल रहा है केवल उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। यूज the code KC10, इसका हिस्सा बन जाए। और इतना नहीं है कि आपको बस यही बैच देखना है, आप एक बार एनरोलमेंट ले लेते हैं तो आप जो बैच चाहे वो देख सकते हैं। आप हिंदी में देखिए, इंग्लिश में देखिए, इंग्लिश में देखिए, जिसमें देखना है आप देख सकते हैं। बाकी दोस्तों हमारा अगर आप देखें तो बिग लर्निंग डे सेल चल रहा है, बड़ी अफोर्डेबल कीमत में कई सारे हमारे कोर्स चल रहे हैं। यूज द कोड KC10, 16 से 20 सितंबर ये सेल है, इसका फायदा अवश्य उठा लें। बाकी ऑप्शनल बैचेस भी हैं, सोशियोलॉजी, हिस्ट्री, प्रोबैट सभी हम कवर कर रहे हैं। जल्दी से जाएं, जाके हिस्सा बने। यूज द कोड KC10।